आपने हर जगा यह तो सुना ही होगा कि भारत विश्व गुरु बनने जा रहा है वह देश जो विश्व का सात्वा सबसे बरा जनसंख्या में विश्व का सबसे पहला देश और साथ ही साथ एक developing country हो तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ऐसे में इसे बढ़ने के लिए कितने projects पर काम करना परेगा Hello friends, Godfather Entertainment में आपका फिर से स्वागत है आज के अपने इस वीडियो में भारत के 8 projects की चर्चा करेंगे जो अगर successfully work हो गई तो भारत को develop countries में सुमार होने से कोई नहीं रोक सकता वैसे तो भारत देश को आजाद हुए करीबन 75 वर्स हो चुके हैं मगर आज भी भारत अपने full potential से develop नहीं कर पा रहा है अगर बात करते हैं चाइना की तो यह देश भी भारत के साथ ही लगभग आजाद हुआ था मगर आज चाइना की GDP लगभग 14 trillion के आसपास है और यदि बात करते हैं भारत की तो भारत की GDP मात्रे 3 trillion है मतलब चाइना हमसे चार गुना जादा develop है तो आखिर ऐसा कैसे क्यूं चाइना इतना ज्यादा develop हो गया है और भारत इतना humongous होते हुए भी आज बहुत पीछे रह गया वैसे तो इस topic पर एक separate video बनाया जा सकता है मगर मैं कुछ खास reason ही बस बता देता हूं कि क्यूं भारत पीछे है चाइना से पहला कारण भारत सही समय पर जनसंख्या पर अंकुस नहीं लगा सका दूसरा कारण हम लोगों ने technological education बहुत देर से सुरू किया तीसरा proper infrastructure की कमी चौथा poor logistic development और पांचवा अविसकार की कमी यही कुछ ऐसी कारण है जो भारत को चार गुना पीछे करके रखते हैं चाइना से ही नहीं किसी भी develop country से मगर अब यह बात भारत को भी समझ आने लगी है भारत को यह समझ आ रहा था कि हमें खुद को इस race में बनाए रखने के लिए projects पर work करना परेगा और इसी मकसद को पूड़ा करने के लिए भारत ने projects को target किया यह 8 projects भारत को next level पल ले जाएंगे तो आईए जानते हैं क्या है यह projects project number 1 आदित्य L1 mission यह mission की मदद से भारत बिना किसी eclipse के यानि ग्रहन के सुरी के data को collect करने के motive से भारत यह project launch करेगा यह भारत का पहला ऐसा project होगा जो सुरज के study के लिए 400 kg के satellite को sun और earth system के बीच यानि langering point 1 पर set up करेगा और यह satellite earth से डेर मिलियन दूरी पर established किया जाएगा और यदि यह mission successful होगे यह global level पर बहुत बड़ी success होगी project number 2 mission DISA and Trisna by ISRO space exploration के मामले में ISRO पीछे हटने वालों मिसे नहीं है ISRO ने DISA and Trisna नाम के दो twin satellite experiment में earth के upper layer atmosphere की study की जाएगी यह satellite earth के surface से 450 km उपर रहकर earth के atmosphere के उस सतह को study करेगा जो space सुरू होने के just पहले आता है इसके अलाबा त्रिशना नामक project France के CNES के साथ joint mission होगा जो earth के accurate mapping करेगा और यह mapping अंत यह mapping अब तक की सबसे study को और accurate mapping मानी जाएगी प्रोजेक्ट नंबर थ्री भारत माला प्रोजेक्ट भारत माला प्रोजेक्ट National Highway Development Project का updated version है इस प्रोजेक्ट के अंडर में government करीबन 50,000 km लंबी express वे बनाने का लक्ष रखती है इससे economic corridor, border area और remote areas को connectivity मिलेगी जिससे cargo के movement में तेजी आएगी और export boost हो सकेगा और इस प्रोजेक्ट को मात्र सुरू हो जाने से 22 million job भारत में डेवलाप हो सकते है इस प्रोजेक्ट के अंडर 9,000 km लंबी economic corridor, 6,000 km लंबी inter corridor, 50,000 km लंबी fredder corridor और 10,000 km लंबी border road connectivity की जाएगी प्रोजेक्ट नंबर चार सागरमाला प्रोजेक्ट सागरमाला एक ambitious national initiative है जो इंडिया के logistic को boost करेगा इस प्रोजेक्ट में इंडिया के coastline और waterways के पूरे potential को unlock करने का aim रखा गया है सागरमाला के website के मुताबिक इससे देश को हर साल करीबन 35 से लेकर 40,000 करोड की बज़त होगी इंडिया दुनिया में technology से लेकर production तक तरक्की के रास्ते पर है और कुछ ऐसे ही तरक्की मालगारियों को दी जाएगी प्रोजेक्ट नंबर पांच DFCS इसी से जुड़ी हुई है यानि dedicated fred corridor यह प्रोजेक्ट इंडियान रेलिवेस के लिए flaxik प्रोजेक्ट है फिलहाल इसकी दो साखाएं मनाई जा रही है एक है पुरुव की ओर और दूसरा पस्चिम की ओर इससे फायदा यह होगा कि जो मालगारी लाइन्स पर चलती है उससे fred पर shift किया जाएगा और जिससे की passenger train तेजी से चल पाएगी और जादा load की capacity भी बढ़ सकेगा मालगारी प्रोजेक्ट नमबर 6 बॉंबई एहमदाबाद बुलेट ट्रेन बॉंबई एहमदाबाद बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट काफी अर्चनों से होकर गुजरा है और environmental issue आज भी इसके base को धीमा करके रखा है इंडिया में पहली बुलेट ट्रेन मिलेगी यह बॉंबई के था इबन 2026 तक पूरा हो जाएगा प्रोजेक्ट नमबर 7 नैविक इंडियन टेरिटरी में एरियल एंड मरीन नैविगेशन डिजास्टर मैरेजमेंट ट्रेकिंग वेहिकल्स फोर ट्रेवलर्स के अप्लिकेशन के साथ इसरों ने नैविक सेटेलाइट बनाया है यहाँ एक independent region नैविकेशन सेटेलाइट है जो एक तरह से इंडिया का खुद का नैविकेशन सिस्टम है प्रोजेक्ट नमबर 7 फाइफ जी आई दोस्तों फाइफ जी आई एक तरह से फाइफ जी का मेड इन इंडिया बर्जन है जिसे IIT हैदरबाद और IIT मद्राज ने जॉइंटली डे करेगा और यह 5G से कम प्राइस का भी होगा और यह 5G के कनेक्टिविटी रूरल एडिया में पहुचाने में मदद करेगा प्रोजेक्ट नमबर 8 मिसन गगनियान इसरो के सपनों में से एक है आज तक हुमेंस को स्पेस में भेजने का काम केबल तीन देश ने कर पाए है आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू